नवस्कार महुख सिरोज हास्मी आप देखरें प्रहार टाइंस मुम्रा से सटे भारत गेर के समय दोस्ती बिल्डिंग तक क्रोना वाइरस पहुच गया हम आपको बता दे दोस्ती नामक इमारत में रहने वाले एक सक्स को क्रोना पोजिटिव हुआ है जिसके बाद एक बार हरकम मच गई है जिसक्स को क्रोना पोजिटिव हुआ है वो समास सेवक के रुप में जाने जाते हैं ये दोस्ती इमारत में पहला करोना केस सामने आया है काफी उचाई वाली इमारत और काफी संक्या में लोग रहते हैं और ये दोस्ती बिल्डिंग दीवा प्रभाग समीटी में आता है बिल्डिंग फिलहाल सासन प्रसासन ने पुरी तरह से सिल कर दिया है और आज मुम्रा के इस्टेशन के पास मुशा कासा मिमारत में करोना को लेकर हंगामा मचा था लेकिन अधिकारियों से बात करने के बाद पता चला फिलहाल अभी रिपोर्ट नहीं आई है जाच किया जा रहा है लेकिन हम आपको बता दें मुम्रा की क्रोना पोजीटिव का आकड़ा 40 पर है अब 40 क्रोना पोजीटिव मिले हैं अब तक लेकिन ठाने महानगर पाली का पूरी तरह कोशिस कर रही है कि कैसे इन क्रोना पोजीटिव को निगीटिव किया जाए कैसे इनको ठीक किया जाए करोना पेसेंट कैसे ठीक हो और 40 करोना पेसेंट जो मुम्रा के हैं उन में से 20 के करीब अब तक ठीक होकर आ चुके हैं और सहर के समास सेवक इम्तियाज वनू भी फिलहाल सौस्त हैं और उनके साथ उनके परिवार वालू का भी रिपोर्ट नेगेटिव आया है और समीम खान भी अब ठीक हैं स्वास्त हैं और कलवा मुम्रा के विधायक ग्रह निर्मार मंत्री जितेंदरावाड भी अब उनकी तबियत में सुधार आई है स्वस्त हैं वो भी जिस तरह से पिछले दिनों सहर में हंगामा मचा था उसे ही सबसे पहले कैच करता है क्योंकि वो कमजोर होता है वो इंसान टीवी का दूसरा मर्ज है क्योंकि ज्यादा तर रिपोर्ट उनकी टीवी वालों को ही आती है जिसको टीवी होता है तो खास करके वो लोग भी बचे जो कमजोर होते हैं उन्हें करोना जैसे संकरमर से बचे इसलिए वो लोग भी साउधान रहें अब तक मुम्रा से करोना पोजिटिव पाए गए चालिस केस बीस लोग उसमें से रिटेन आ चुके हैं ठीक हो गए हैं अपने घर पहुच चुके हैं अपने बच्चों में हैं दोस्ती में रहने वाले सक्स को बताया जा रहा है पिछले दिनों तब्यत खराब थी और कल वो चेक अप करने गए थे जहां उनकी रिपोर्ट कोरोना पोजिटिव आई है इसी के बाद जो है सासन प्रसासन उस दोस्ती इमारत में पहुची जहां पर भा देखने के लिए देखते रहे प्रहाट हैं ताजा तकी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकॉन दबाना ना भूले अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें